आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। Welcome है आपके मेरे चैनल cooking with muskaan पे। आज हम बिल्कुल बेकरी स्टाइल मुहर्रम स्पेशल सूजी के रोट रेडी करेंगे, जो कि हम इंशाल्लाह परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ बनाएंगे। जो बिगनर्स हैं वो भी इसको इजीली बना सकते हैं, बहुत इजी रेसिपी है। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपने एक कप सूजी ले लेनी है। सूजी मेरी यहाँ पे बारीक है, लेकिन हम इसको मज़ीद जो है वो ग्राइंडर के अंदर ग्राइंड कर लेंगे, या आप किसी भी मिक्सी के अंदर या जार के अंदर इसको अच्छे से पाउडर फॉर्म में बना लें। तीन से चार मिनट लगेंगे और ये देखें पाउडर बन के रेडी हो चुका है सूजी का। काफ़ी हद तक जो है ये और ज़्यादा बारीक हो गई है। उसके बाद मैं यहाँ पे गेहूं का आटा ऐड कर रही हूँ वन थर्ड कप। अगर आपके पास आटा नहीं है तो आप इसके अंदर मैदा भी ऐड कर सकते हैं। आधा कप मैं इसके अंदर पाउडर शुगर का ऐड कर रही हूँ, जिसको मैंने अच्छे से पाउडर बना लिया था। उसके बाद हम इसके अंदर घी ऐड करेंगे। वन फोर्थ कप मैं इसके अंदर घी ऐड कर रही हूँ। उसके बाद हम इसके अंदर एक अंडा ऐड कर देंगे, जिससे इसकी बाइंडिंग और ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा अच्छे और सॉफ्ट बन के रेडी होंगे और बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तीन टेबल स्पून मैं यहाँ पे नारियल का पाउडर ऐड कर रही हूँ, यानी कि कोकोनट का पाउडर है। और यहाँ पे कुछ नट्स हैं, आप अपने फेवरेट नट्स ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश ली है, जिसके अंदर से मैं जो दो टेबल स्पून के करीब है इसके अंदर नट्स ऐड कर दूँगी और बाकी मैं बाद के लिए, बाद के यूज़ के लिए उसको रख दूँगी। बस इतनी ही चीज़ें चाहिए हमें। अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसको, इसकी डो बना लेंगे फ़ाइन सी। यहाँ पे आपको दो से तीन मिनट लगेंगे इसकी डो बनाने के लिए। इस स्टेज के ऊपर जब मिक्सिंग अच्छे से हो जाए तो आपने इसके अंदर दो टेबल स्पून मज़ीद जो है वो पानी ऐड कर देना है। बहुत ज़्यादा आपने पानी ऐड नहीं करना, बस दो टेबल स्पून ऐड कीजिएगा, जिससे जो ये डो है वो अच्छे से बन के रेडी हो जाएगी। क्योंकि ये सूजी है तो हम इसको थोड़ा सा सॉफ्ट डो बनाएंगे, लेकिन आपने इतनी ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं बनानी कि वो बिल्कुल नरम हो जाए। बस जो मैंने आपको मेजरमेंट्स बताई हैं आपने उतनी ही रखनी है और दो टेबल स्पून पानी का ऐड करके आपने इसका अच्छा से डो बना के रख देना है। उसके बाद आपने इसको स्टे दे देना है। स्टे आपने तकरीबन इसको forty two forty five minutes के लिए ज़रूर देना है, क्योंकि उस स्टे के अंदर जो है सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाएगी और इसको रेस्ट मिल जाएगा और हमारी जो कुकीज़ हैं, रोट हैं, वो बहुत ज़बरदस्त बन के रेडी होंगे, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी। तो जब हम इसको स्टे दे देंगे, स्टे देने के बाद जो है मैं आपको बताती हूँ कि हम इसका नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे फोर्टी फाइव मिनट्स हो चुके हैं, डो अच्छे से सेट हो गई है। उसके बाद मैं इसके अंदर हाफ़ टी स्पून इलायची ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने इलायची को है वो हल्का सा कूट लिया है, बहुत ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं बनाया। तो जी यहाँ पे हम इसकी दोबारा से मिक्सिंग कर लेंगे। आप यहाँ पे भी इसको जो है दो से तीन मिनट तक ज़रूर गूंदिएगा इसकी डो को। उसके बाद हमने क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर लेना है और छोटे छोटे से बॉल्स बना के इनकी कुकीज़ बना के रेडी कर लेनी है। ये देखें ना आपने बहुत ज़्यादा बड़ा जो है इसका बॉल बनाना नहीं, बहुत ज़्यादा छोटा, बस आपने छोटे छोटे से बॉल्स ले लेने हैं और उसको आपने इस तरह से कुकी की शेप दे देनी है।
जब आप इसको राउंड शेप अच्छे से दे दें तो उसके बाद जो हमने रिमेनिंग नट्स रखे हुए थे अपने चॉप्ड किए हुए, उसके ऊपर हम इसको इस तरह से लगा देंगे और जो नट्स हैं इसके साथ ईज़िली जो है वो स्टिक कर लेंगे। और यहाँ पे देखें अल्हम्दुलिल्लाह कितनी प्यारी लग रही हैं कुकीज़। इसी तरह हम अपने सारी कुकीज़ बना के रेडी कर लेंगे एक एक करके। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हम इसको जो है वो बेक करेंगे। लेकिन अगर आपके पास बेकिंग अवन नहीं है तो आप पतीले को प्री हीट करके 10 से 15 मिनट के लिए तो आप इन कुकीज़ को स्टैंड के ऊपर किसी भी बर्तन के अंदर रख दें जिसके भी अंदर आपने इसको बेक करना है। उसके बाद आप इसको 20 से 25 मिनट तक ज़रूर बेक कर लीजिए। बीच में चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ईज़िली जो है 25 मिनट में बन के रेडी हो जाएंगी। लेकिन मैं यहाँ पे इसको बेकिंग अवन में बेक करूँगी। तो मैंने जो है अपना जो बेकिंग ट्रे है उसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है ऑयल के साथ। उसके बाद मैंने जो कुकीज़ हैं वो ऐड कर दी हैं, थोड़ा सा इसमें स्पेस देंगे। उसके बाद मैं इसको बेकिंग अवन के अंदर बेक कर लूँगी, जिसको मैंने 180 डिग्री पे जो है वो 10 मिनट्स के लिए ऑलरेडी प्री हीट कर लिया था। उसके बाद हम इसको शुरू के जो 15 मिनट हैं वो लोअर रोड को हम ऑन कर देंगे और इसको अच्छे से बेक कर लेंगे। और लास्ट के 5 मिनट्स जो है हम अपर रोड को भी ऑन कर देंगे ताकि कुकीज़ के ऊपर जो है वो अच्छा सा कलर आ जाए। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो बेकरी स्टाइल कुकीज़ हैं सूजी के जो रोट है मुहर्रम स्पेशल वो बन के रेडी हो गए हैं। अब मैं आपको ये तोड़ के भी दिखाऊंगी और मैं आपको नीचे से भी दिखाती हूँ कि अच्छे से जो है वो पक चुके हैं। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह अब आप देखें कितना प्यारा कलर आ चुका है और नीचे से भी अच्छे से बेक हो चुके हैं। ये जिस तरह जिस तरह ठंडे होते जाएंगे उतने ही ज़्यादा बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो मैं अब आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अभी ये काफ़ी गर्म है इसलिए ये थोड़े से सॉफ्ट हैं, लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरेगा ये क्रिस्पी होते जाएंगे। सो फ्रेंड्स, I am sure आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप सबको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें, इस वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस पर कमेंट करें। अल्लाह ताला हम सबके दस्तरखान में बरकतें डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफ़िज़। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। Welcome है आपका मेरे चैनल cooking with muskaan पे। आज हम बहुत ही मज़ेदार गेहूं के आटे के साथ जो है वो malida बना के रेडी करेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जल्दी से रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने एक कप जो है वो गेहूँ का आटा ले लिया है। आटे के अंदर हम थोड़ा थोड़ा सा जो है पानी ऐड कर लेंगे। पानी ऐड करते हुए हम इसकी अच्छी सी एक फ़ाइन सी डो बना के रेडी कर लेंगे। अच्छा जी, इस स्टेज के ऊपर अगर आप चाहते हैं तो आप इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड कर दें। और जैसे हम रेगुलर रूटीन में जो आटा गूंदते हैं वैसे ही हमने इसकी जो है वो डो बना के आटा गूंद के रेडी कर लेना है। यहाँ पे तकरीबन 4 से 5 मिनट लगेंगे और हमारी जो आटे की डो है वो बन के रेडी हो जाएगी। हल्का सा हम इसको थोड़ा सा गूंद लेंगे ताकि अच्छा सा ये बन के रेडी हो जाए।
तो जी यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से गूंद लिया है। अब जो है हम इसको थोड़ा सा रेस्ट दे देंगे, तकरीबन मैं इसको 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी इसी तरह। उससे ये होगा कि रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी और पेड़े भी जो है वो ईज़िली बन के रेडी हो जाएंगे। तो 20 मिनट के बाद आपने क्या करना है, इसको जो है वो तीन पोर्शंस में डिवाइड कर लेना है, यानी कि हम इस आटे के जो है वो तीन पेड़े बना के रेडी कर लेंगे। अच्छा जी, यहाँ पे मैं इसके तीन पेड़े बनाऊँगी। हमने बहुत ज़्यादा पतली रोटी नहीं बनानी क्योंकि उससे ये होता है कि रोटी जो है वो ड्राई हो जाती है। यहाँ पे मैंने इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया है, इसको पेड़े बना लिए हैं। इसको भी हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, एक एक पेड़ा ले लेना है और उसको रोटी की तरह अच्छे से हमने स्प्रेड कर लेना है और उसके बाद हमने इसको बेल लेना है। जैसे कि सिंपली हम पराठे का जो पेड़ा है वो बनाते हैं, इसको भी हम बिल्कुल इसी तरह बना लेंगे। हल्का सा मैं हाथों से इसको प्रेस कर रही हूँ। उसके बाद जो है हम इसको बेल लेंगे थोड़ा सा, ताकि हम इस पर जब घी लगाएं तो इवनली हर जगह पे अच्छे से स्प्रेड हो जाए। अच्छा जी, यहाँ पे आप चाहते हैं तो आप इसका पेड़ा किसी भी शेप का बना सकते हैं, गोल बना सकते हैं। मैं यहाँ पे जो है वो स्क्वायर शेप का बना रही हूँ। इसको इस तरह से बेलने के बाद हम यहाँ पे वन टेबल स्पून जो है वो देसी घी का यूज़ कर रहे हैं। क्योंकि मैं यहाँ पे हेल्दी वे में बना रही हूँ इसलिए मैं यहाँ पे जो है वो प्योर देसी घी यूज़ कर रही हूँ। लेकिन अगर आपके पास देसी घी अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मल जो घर में घी होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। देसी घी से क्या होता है कि मलीदे की जो खुशबू है वो और ज़्यादा ही बहुत ही अच्छी आती है, क्योंकि देसी घी की अपनी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। उसके बाद हम थोड़ा सा इसके ऊपर आटा डस्ट कर लेंगे और हम इस तरह से इसको फोल्ड कर लेंगे स्क्वायर शेप में दोनों साइड से, और इसको हम दोबारा से इस तरह टर्न कर लेंगे और ये हमारा जो है वो पेड़ा बन के रेडी हो जाएगा। तो जी इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको दोबारा से बेल लेंगे। थोड़ा सा आप खुश्का लगा लें, खुश्का लगा के आप इसको दोबारा से बेलें जैसे कि हम रोटी बनाते हैं। अच्छा जी, इस स्टेज पे जब आप इसको बेलेंगे तो आपने इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना कि हम जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं, आपने इसको थोड़ा थोड़ा सा मोटा रखना है, क्योंकि इससे जो हमारी चूरी है, malida है बन के रेडी होगा वो बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट बन के रेडी होगा। पैन को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद आपने रोटी को इसके ऊपर ऐड कर देना है और इसको एक तरफ से सेक लगने देना है। जब एक तरफ से अच्छे से सेक लग जाए तो आपने इसकी साइड पलटा देनी है और उसके बाद भी हम इसके ऊपर जो है वो देसी घी अप्लाई कर देंगे। यहाँ पे मैं दोबारा जो है वो एक से डेढ़ टेबल स्पून तक जो है देसी घी इसके ऊपर ऐड कर दूँगी। उससे जो है ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और यमी बन के रेडी हो जाएगी और बहुत ही प्यारी खुशबू आएगी। अगेन मैंने इसके ऊपर देसी घी अप्लाई किया है। अब हम इसको दोनों साइड से उलट पलट करके जो है वो पका लेंगे जब तक कि जो है वो रोटी अच्छे से सेक के पक ना जाए। और आप सब मेरी ये वीडियो किस कंट्री या सिटी से वॉच कर रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो रेसिपी को लाइक भी कर दीजिए। तो जी ये बहुत ईजी है, आप अपने बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और इम्यून सिस्टम के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो आप उनके लंच बॉक्स में बना के दे दिया करें या फिर आप उनको इवनिंग में बना के दे दिया करें, क्योंकि चाय वगैरह के साथ ऐसी चीज़ें जो होती हैं वो बहुत अच्छी लगती हैं, तो बच्चे भी शौक़ से खा लेते हैं।
तो जी यहाँ पे जो है रोटी अच्छे से सेक ली है मैंने, दोनों साइड से पक गई है। अब हम इसको सिंपली क्या करेंगे, डिश आउट कर लेंगे। जिसके अंदर भी आपने malida बनाना है, किसी कुनाली में ले लें या फिर परात में ले लें या प्लेट में ले लें। उसके बाद मैंने यहाँ पे ग्लव्स पहन लिए हैं क्योंकि मैं इसको हाथों की मदद से ही तोड़ूंगी और इसकी चूरी बना लूँगी। अगर आप चाहें, अगर आप हाथों से नहीं तोड़ना चाहते तो फिर आप इसको ग्राइंडर के अंदर जो है वो हल्का सा जो है ग्राइंड कर लें। फ़ाइन सा आप इसका पाउडर तो ना बनाएं, लेकिन हल्का हल्का सा इसको ग्राइंड कर लें तो ये तब भी malida बन जाएगा। यहाँ पे मैंने रोटी को जो है काफ़ी हद तक तोड़ लिया है। उसके बाद मैं इसके अंदर गुड़ ऐड कर लूँगी। तकरीबन मैंने इस एक कप आटे के अंदर जो है वो तकरीबन वन फोर्थ कप गुड़ ऐड किया है, लेकिन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी मीठा आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं या कम। हाथों की मदद से इसको साथ साथ हम तोड़ते जाएंगे क्योंकि अगर ये ठंडी हो गई तो फिर ये इसकी जो चूरी है वो सही से नहीं बनेगी, इसलिए हमें इसको जो है वो फटाफट गरम गरम ही जो है वो तोड़ना होगा। हल्का हल्का सा आप हाथों के साथ इसको मसलते रहें तो ये जितनी गर्म होती है तो इसलिए ये जल्दी से भी टूट जाती है, लेकिन अगर ये ठंडी होगी तो ये ड्राई हो जाएगी, इसलिए आपने ये काम जल्दी जल्दी करना है। उसके बाद मैं इसके ऊपर जो है वो दो से तीन टेबल स्पून देसी घी का गर्म करके ऐड कर रही हूँ। उससे ये होगा कि malida काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा। तो जी इसके साथ साथ ही मैं इसके अंदर गुड़ थोड़ा सा और ऐड किया है मैंने, यानी कि टोटल मैंने इसके अंदर वन फोर्थ कप गुड़ ऐड किया है, लेकिन आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसके अंदर कुछ नट्स ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने बादाम, पिस्ता, काजू एंड जो है वो किशमिश ऐड कर रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी के जो आपके फेवरेट नट्स हैं आप उनको ऐड कर सकते हैं। इनको मैंने हल्का हल्का सा जो है वो चॉप कर लिया है। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसके बाद इसकी हम मिक्सिंग कर लेंगे। नट्स से जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है और सेम साइड ये काफ़ी हेल्दी हो जाती है। तो जी बस अब सिंपली हमारा जो malida है वो बन के रेडी हो गया है। सो I am sure आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर करें, इस पर कमेंट करें। अल्लाह ताला हम सबके दस्तरखान में बरकतें डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर से मुलाकात होगी। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफ़िज़। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। Welcome आपका मेरे चैनल cooking with muskaan पे। आज हम मुहर्रम स्पेशल warqi chonge बनाएंगे जो कि हम लेयर वाले बनाएंगे। सब टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी कि हम किस तरह से इसको क्रिस्पी रख सकते हैं और लेयर्स वाला बना सकते हैं। आपने वीडियो को फुल वॉच करना है। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कप जो है वो मैदा ले लिया है। आपने मैदे को सबसे पहले अच्छे से छान लेना है, उसके बाद ही आपने यूज़ करना है। चोंगों को ख़स्ता बनाने के लिए डो के अंदर हम जो है चार टेबलस्पून घी का इस्तेमाल करेंगे। आप इसकी जगह ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप घी यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है।
एक से दो मिनट तक हम इसको अच्छे से मिक्सिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम इसको घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे जो है आप एक से दो पिंच इसके अंदर नमक भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि नमक से जो है इसका टेस्ट हल्का सा जब नमकीन आता है बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैं यहाँ पे नमक ऐड नहीं करी, लेकिन अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर हस्बे ज़रूरत जो है वो पानी ऐड करके इसकी अच्छी सी डो गूंद लेंगे। अच्छा जी, डो को हमने उसको अच्छा सा गूंदना है, ना ही बहुत ज़्यादा हमने उसको सख्त गूंदना है और ना ही बहुत ज़्यादा नरम। यहाँ पे मैंने तकरीबन एक कप पानी लिया था, जिसके अंदर से आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लग गया है, बाकी जो है वो थोड़ा सा बच गया है। तो जी यहाँ पे हम इसको अच्छे से गूंद लेंगे। आप इसको तकरीबन तीन से चार मिनट तक ज़रूर अच्छे से गूंद लीजिएगा, ताकि जो डो है हमारी अच्छे से परफेक्टली जो है वो सेट होकर तैयार हो जाए। तो जी यहाँ पे जो डो है वो अच्छे से बन चुकी है। अब मैं आपको पानी दिखा देती हूँ कि कितना सा बच गया है। तो यहाँ पे हम जो है इसको पंद्रह मिनट का स्टे दे देंगे, उसके बाद हम जो है इसका नेक्स्ट स्टेप करेंगे। आपने देखा थोड़ा सा पानी बच गया है, अब हम इसको अच्छा सा स्टे दे देंगे, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। तो जी देखें तकरीबन यहाँ पे जो है पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से जो है वो सेट होके रेडी हो चुकी है हमारी डो। अब जी हमने इसके पेड़े बना लेने हैं, छोटे छोटे इक्वल आपने पेड़े बनाने हैं, ताकि जब हम इसकी रोटी बनाएंगे, इसको बेलेंगे तो ये सेम साइज़ के बन के रेडी हों। आपने इनको इक्वली साइज़ के बनाने हैं सारे पेड़े। ये नहीं करना कि आपने एक बड़ा पेड़ा ले लेना है और एक छोटा, नहीं, आपने इसको इक्वली डिवाइड करके इसके छोटे छोटे से पेड़े बना के आपने रख लेने हैं। तो जी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इक्वली जो साइज़ के हैं वो यहाँ पे सात पेड़े बना के रेडी कर लिए हैं। अब हम जो है वो नेक्स्ट स्टेप कर लेंगे और हम इसको जो है वो पाँच मिनट का स्टे और दे देंगे। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। पैन के अंदर आपने एक कप पानी ऐड कर देना है। एक कप पानी के साथ ही साथ आपने एक कप चीनी का ऐड कर देना है इसके अंदर। चीनी ऐड करने के बाद हम इसके अंदर दो से तीन हरी इलायची ऐड कर देंगे खुशबू के लिए। अगर आपके पास इलायची नहीं है तो आप केवड़ा वाटर भी ऐड कर सकते हैं। तो जी यहाँ पे हमने इसकी बनानी है चाशनी। तो हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको चूल्हे पर रख देंगे और फ्लेम को कर देंगे ऑन। आपने इसकी अच्छे से चाशनी बना लेनी है, जैसे कि हम सिंपल चाशनी बनाते हैं। आपने इसको तब तक पकाना है जब तक ये थिक होना स्टार्ट ना हो जाए और ये स्टिकी होना स्टार्ट हो जाए। यहाँ पे तकरीबन आपको पाँच से छः मिनट लगेंगे अगर आप इसका काम जो है वो मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर करेंगे। लेकिन आप चाशनी को जो है वो मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर ही पकाया करें, उससे जो है ये बहुत ज़्यादा अच्छी स्टिकी बन के रेडी होती है। और यहाँ पे देखें अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें कितना अच्छे से स्टिकी हो गई है। तो अब हमने क्या करना है, इसका फ्लेम कर देना है ऑफ़। हमारी चाशनी जो है वो रेडी हो चुकी है। तो जी इसके बाद आपने ले लेना है थोड़ा सा मैदा, उसको हल्का सा डस्ट कर दें और एक एक पेड़ा ले लें जो कि हमने ऑलरेडी बना के रखा हुआ था। पाँच मिनट का हमने उसको और स्टे दे दिया था। अब आपने इसको हाथों की मदद से हल्का हल्का सा प्रेस कर देना है ताकि जब हम इसको बेलें तो हमें ज़्यादा ना बेलना पड़े और ना ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़े।
तो जी यहाँ पे हम एक एक करके सारी जो रोटियाँ हैं वो बेल लेंगे। आपने इसको ना बहुत ज़्यादा पतला रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा। बस जी हम इसको पूड़ी के साइज़ का बेल लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर जो है हाफ़ टेबल स्पून जो है वो घी लगा लेंगे। घी लगाने के बाद आपने इसके ऊपर हल्का सा जो है वो मैदा डस्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं रोटी को जो है वो कॉर्नर से अच्छे से जो है वो हल्का हल्का सा प्रेस कर लूँगी। और जैसे हम नॉर्मल रूटीन में पराठा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही आपने इसके ऊपर घी लगा देना है थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से हर साइड के ऊपर। उसके बाद आपने इस पर हल्का सा मैदा डस्ट कर देना है। उसके बाद इसके ऊपर हल्का सा मैदा डस्ट कर दें और इसी के साथ साथ आप जो है वो इसके ऊपर दूसरी रोटी रखते हैं, मतलब कि जो हमने बाकी पेड़ों की रोटियां बनाई हुई हैं इसी तरह हम स्टेप हर स्टेप पे करेंगे। एक एक रोटी रखते जाएं, उसके ऊपर घी अप्लाई करते जाएं, साथ ही मैदा डस्ट करते जाएं थोड़ा थोड़ा, और ऐसे करके आपने सारी जो रोटियां हैं इस तरह बना लेनी है। तो आपने देखा कि कितनी अच्छे से मैंने इसको बेल लिया है कि ये इक्वली सेम साइज़ की हैं, ना बहुत ज़्यादा पतली हैं ना बहुत ज़्यादा मोटी हैं, और इसको रखने में भी कोई मुश्किल नहीं हो रही। उसके बाद आपने इन सबको इकट्ठा कर लेना है और इनको हल्के हाथों से आपने जो है वो थोड़ा सा बड़ा कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से करना है, बहुत ज़्यादा मत प्रेस कीजिएगा। तो जी ये देखें यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सेट हो चुकी हैं। उसके बाद हमने दोबारा से इसके ऊपर घी लगाना है लास्ट रोटी के ऊपर। घी लगाने के बाद हम इसके ऊपर दोबारा से जो है वो मैदा डस्ट कर देंगे थोड़ा सा, क्योंकि अब हमने इसके दोबारा से पेड़े बनाने हैं। तो ये जितना लेयर वाला बनेगा उतना ही ज़्यादा खस्ता और अच्छा बन के रेडी होगा। उसके बाद आपने इस तरह छुरी से ना इसके पीसेस कर लेने हैं, बिल्कुल इस तरह से। यहाँ पे तकरीबन हम इसके जो है पाँच पीसेस कर लेंगे। पीसेस करने के बाद आप इसको जो है थोड़ा थोड़ा सा साइड्स पे कर लें और उसके बाद आपने बिल्कुल इस तरह से कोना पकड़ना है और आपने इसको रोल करना स्टार्ट कर देना है, जैसे कि हम पराठे को रोल करते हैं बिल्कुल इस तरह से। और साइड से आपने इसका कॉर्नर जो है वो थोड़ा सा अंदर की तरफ दबा देना है ताकि ये खुले ना, ना पकते हुए ना हम इसको जब बेलें दोबारा तो ये अच्छे से बन के रेडी हो। तो देखा आपने कितना अच्छे से जो है वो हमारा पेड़ा बन के रेडी हो गया है। इसी तरह आपने जो है वो सारे पेड़े बना लेने हैं। हल्के हाथों से इसको रोल करते रहें, साइड से कॉर्नर पकड़ें और उसको नीचे की तरफ दबा दें ताकि ये खुले ना, ना इसकी लेयर्स खुलें। तो आपने देखा कितना इजी है ये वाला स्टेप। और आप सब मेरी ये वीडियो किस कंट्री सिटी से वॉच कर रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और ये देखें कितनी अच्छे से पेड़ा बन गया है। और आपके यहाँ किस तरह से warqi chonge बनाए जाते हैं मुझे ये भी ज़रूर बताएं, मेरे साथ शेयर करें ताकि मैं आपकी भी वो वाली रेसिपी जो है वो ज़रूर ट्राई करूँ। तो जी यहाँ पे हमारा जो लास्ट पेड़ा है ये बना के हमने रेडी कर लिया है। ये मैंने थोड़ा इसलिए लॉन्ग किया है ताकि जो देख रहे हैं फ़र्स्ट टाइम बनाने वाले हैं उनके लिए मुश्किल ना हो और वो ईज़िली समझ सकें। अब जी हमने एक एक पेड़ा ले लेना है, उसको आपने हाथों की मदद से थोड़ा सा इस तरह से फैला लेना है जैसे कि हम पूड़ी खाते हैं। आपने इसका पूड़ी जितना साइज़ कर लेना है बिल्कुल इस तरह से। ये देखें दूसरा भी मैं आपको करके दिखा देती हूँ। आप चाहें तो इस स्टेज पे आप इसको बेल भी सकते हैं, लेकिन ये हाथों की मदद से ईज़िली हो जाएगा।
साथ ही साथ मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। आपने इसको जो है वो फ्राई करने के लिए ऐड कर देना है और आपने इसको मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर पकाना है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तो ये इस पर फ़ौरन कलर आ जाएगा और ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। लेकिन अगर आपको बीच में फ़ील हो कि जो ऑयल का टेम्परेचर है वो कम है तो आप थोड़ी सी आंच तेज़ कर लें, लेकिन आप इसको मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर ही पकाएं। उससे क्या होगा कि ये अंदर तक पक के रेडी होगा और इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा बन के रेडी होगा और ये ख़स्ता बन के रेडी होगा। तो जी यहाँ पे इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट लगेंगे और ये अच्छे से बन के जो है वो पक के रेडी हो जाएगा। साथ साथ आप इसकी साइड्स चेंज करते जाएं जैसे जैसे आपको फ़ील हो कि इस पर कलर आता जा रहा है। तो जी छः मिनट के बाद हम इसको डिश आउट कर लेंगे। बिल्कुल देखें इसका कितना इक्वली अच्छा कलर आ गया है। उसके बाद हम इसको अपनी जो हमने चाशनी रेडी की थी उसके अंदर डिप कर देंगे। दोनों तरफ से इसको अच्छे से डिप कर देंगे ताकि ये जो शीरा है इसके अंदर सोक कर ले। और आपने इसको बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं इसमें छोड़ना, तकरीबन एक मिनट के लिए रखिएगा, वरना क्या होगा कि इसका जो खस्तापन है ख़त्म हो जाएगा और ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो हमने इसको थोड़ा सा खस्ता और करारा रखना है, इसलिए आपने सिर्फ इसको हर आपने चोंगे को जो है वो इसके अंदर सिर्फ एक मिनट के लिए रखना है, ज़्यादा नहीं रखना, वरना ये सॉफ्ट हो जाएगा और खाने में मज़ा नहीं आएगा। जी सारे जो है मैंने फ्राई कर लिए हैं, उसको हम एक एक करके डिप कर लेंगे चाशनी के अंदर और उसके बाद ही हम इसको जो है वो डिश आउट करते जाएंगे। अब हम इसको अपनी सर्विंग डिश के अंदर डिश आउट कर लेंगे अच्छे से और मैं आपको इसको बताती हूँ कि हम इसको कैसे डेकोरेट करेंगे। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा जो है वो नारियल ऐड कर दूँगी जो कि मेरे पास पाउडर फॉर्म में था अवेलेबल। उसके बाद मैं इसके ऊपर कुछ नट्स ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने बादाम और पिस्ते का यूज़ किया है, आप अपने कोई भी फेवरेट नट्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे क्रिस्पी और क्रंची जो हैं warqi chonge Muharram special बन के रेडी हो गए हैं। मैंने आपको इजी वे में समझाने की कोशिश किया। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह ताला हम सबके दस्तरखान में बरकतें डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफ़िज़। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। Welcome है आपका मेरे चैनल cooking with muskaan पे। आज muharram main Banne Wala हम स्पेशल sharbat रेडी करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी बन के रेडी होता है। रेसिपी को ज़रूर वॉच कीजिएगा फुल और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने यहाँ पे फोर टेबल स्पून पानी ले लिया है। उसके अंदर हम हाफ टेबल स्पून जो है वो तुख्म मलंगा ऐड कर देंगे। इसको बेसिल सीड्स भी कहा जाता है। आपने इसको पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रख देना है, जिसके बाद जो है ये फूल जाएंगी और डबल हो जाएंगी। नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपने एक पैन ले लेना है। पैन के अंदर हम आधा कप चीनी ऐड कर देंगे और आधा कप ही हम इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद हम इसके अंदर दो से तीन पिंच जो है वो रेड फूड कलर का ऐड कर देंगे।
रेड फूड कलर ऐड करने के बाद हम इसकी अच्छे से मिक्सिंग कर लेंगे और उसके बाद हम इसको चूल्हे के ऊपर रख देंगे और फ्लेम को ऑन कर लेंगे और इसको अच्छा सा हम पका लेंगे। ये तकरीबन तीन से चार मिनट का टाइम लेगी और हमारी जो चाशनी है वो बन के रेडी हो जाएगी। जैसे ही थिक होना स्टार्ट हो जाए, इसके अंदर बबल्स बनना स्टार्ट हो जाए, तो आपने क्या करना है, फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको आपने ठंडा कर लेना है। थर्ड स्टेप में मैंने हाफ़ लीटर दूध ले लिया है जो कि चिल्ड है, ठंडा है, जिसको मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रख लिया था। आपने अच्छे से इसको ठंडा कर लेना है दूध को। उसके अंदर हम ये तुख्म मलंगा ऐड कर देंगे जो कि फूल चुकी हैं। उसी के साथ हमने जो चाशनी रेडी की है उसको हम ऐड कर देंगे। चीनी कच्ची मत ऐड किया करें, उसको पका के ऐड किया करें। बस सिंपली हमने यहाँ पे क्या करना है, इसकी अच्छे से मिक्सिंग कर लेनी है। ये ऑलरेडी ठंडा दूध है, लेकिन आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी है तो हम इसको मज़ीद और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, क्योंकि जितना ठंडा ठंडा आप शरबत पियेंगे उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी और डिलीशियस लगेगा। कुछ मैं इसके अंदर नट्स ऐड करी हूँ, ये ऑप्शनल है। इसके अंदर मैंने कुछ बादाम ऐड किए हैं और कुछ मैंने इसके अंदर पिस्ता ऐड किए हैं। साथ ही हम इसके अंदर कुछ आइस क्यूब्स भी ऐड कर देंगे ताकि ये मज़ीद और ठंडा हो जाए। उसके बाद आप इसको अच्छे से ठंडा कर लें और आप इसको सर्व करें। इंशाल्लाह ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी, आपके सब घर वालों को और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ये मुहर्रम का स्पेशल शरबत है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, I am sure आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक करें, इसको अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ ज़रूर शेयर करें, इस वीडियो पे कमेंट करें। अल्लाह ताला हम सबके दस्तरखान में बरकतें डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखेगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखेगा। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफ़िज़।